Bihar में एनडीए की सरकार बनने के बाद अब तेजस्वी यादव और राजद कोटे के मंत्रियों द्वारा किए गए कार्य और लिए गए निर्णयों की समीक्षा जांच की जाएगी। तो वहीं दूसरी ओर Bihar में हुए सियासी खेला का मामला अब आर्थिक अपराध इकाई यानी ईओयू के पास पहुंच गया है। अब हॉर्स ट्रेडिंग मामले की जांच ईओयू करेगी। दरअसल Bihar विधानसभा में 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होनी थी, उसमें मुख्यमंत्री nitishkumar ने विश्वासमत तो जीत लिया, लेकिन उस दिन JDU के दो विधायक बीमा भारती और डॉक्टर संजीव कुमार देर से सदन पहुंचे थे, जबकि विधायक दिलीप राय अनुपस्थित भी रहे। और इसके बाद विधायकों की खरीद फरोख्त का आरोप भी लगा था। हरलाखी से JDU विधायक सुधांशु शेखर ने पटना के कोतवाली थाने में 10 Crore रुपए और मंत्री पद का ऑफर दिए जाने का आरोप लगाते हुए केस दर्ज कराया था। मामले के जांच को लेकर पटना के एसएसपी व डीआईजी राजीव मिश्रा ने पुलिस मुख्यालय को पत्र लिखा था, जिसके बाद पुलिस मुख्यालय ने मामले की जांच ईओयू को ट्रांसफर कर दी थी। अब ईओयू की टीम ने मामले का जांच के लिए टीम गठित कर दिया गया है, जिसमें सात अफसरों की टीम बनाई गई है, जो संबंधित जिलों में पुलिस कर्मियों की मदद से जांच करेगी। ईओयू शिकायतकर्ता विधायक ऑफर देने वाले व्यक्ति से पूछताछ कर सकती है। इसके बाद सबूत जुटाने के लिए ईओयू ऑफर देने वाले स्थान पर एक्टिव मोबाइल, सीसीटीवी सहित अन्य अत्याधुनिक तरीके से मामले की जांच करेगी। ईओयू जांच कर रही है कितने रुपए किसे दिए जाने थे, पैसा कहां से आना था। इस मामले में अब जांच जो है वो आगे बढ़ने वाली है, क्योंकि विधायक पहले जो ऑफर दिए गए थे 10 Crore रुपए और मंत्री पद को लेकर, अब वो आरोप लगाते हुए केस दर्ज कराया गया था। अब जिसके बाद ईओयू की टीम ने मामले को जांच के लिए सात सदस्यीय टीम जो है अफसरों की वो गठित कर दी गई है और अब इस मामले में आगे जो जांच की कार्रवाई है वो आगे बढ़ने वाली है। दरअसल जब 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होनी थी, उससे पहले राजद नेताओं का कहना था कि खेला होना भी बाकी है। हालांकि खेला उन्हीं पर भारी पड़ गया। तीन विधायक जो हैं वो अब सत्ता पक्ष में शामिल हो चुके हैं और लगातार जिस बात को लेकर 12 फरवरी तक कहा जा रहा था कि खेला होने वाला है, खेला हो सकता है, तो वहीं ये बातें भी निकलकर सामने आई थी। आरोप लगाते हुए इस बात को भी कहा गया कि 10 Crore रुपए में 5 Crore तत्काल और 5 Crore रुपए विश्वास मत के बाद देने को कहा गया था। हालांकि अब इन मामले की जांच जो है वो ईओयू की टीम करने वाली है और इसमें पैसा कहां से आने वाला था, पैसा कौन देने वाला था, तमाम अलग-अलग जो सवाल है, जो सवाल खड़े किए जा रहे हैं उन पर जांच होने वाली है, क्योंकि JDU के विधायक सुधांशु शेखर जो है वो इस मामले को थाने में जाकर केस किए थे, उन पर भी आरोप ऑफर दिए गए थे कि 10 करोड़ रुपए और मंत्री पद को लेकर, हालांकि उन्होंने आरोप लगाते हुए केस दर्ज कराया और अभी इसी केस को पुलिस मुख्यालय ने ईओयू को ट्रांसफर कर दी है और ईओयू की टीम ने सात सदस्यीय अफसरों की टीम जो है वो गठन कर दी है और इसके बाद अब जांच का आगे बढ़ाया जाएगा। हालांकि आगे क्या कुछ निकल कर आता है ये देखना दिलचस्प होगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए इंडिया टॉप देखते रहें। धन्यवाद।